बिस्मिल्लार मादरवाहीम चेप्टर नमबर एट मैथमेटिकल इंडेक्शन और बाइनोमिल थीरम और एक्सरसाइज हम सॉल्व कर रहे हैं 8.2 8.2 एक्सरसाइज के ये पार्ट नमर 5 है और लास्ट पार्ट है इंशाला हम कोशिश करेंगे के इसमें जो बाकी कोश्टन रहा गया है तीन कोश्टन हैं 12, 13 and 14 ठीक है तीनों प्रूफ करने के कोश्टन हैं शो करने के कोश्टन हैं तो वो हम इसमें कवर कर लेंगे तो कोश्टन नमर 12 से स्टार्ट करते हैं कोश्टन नमर 12 से स्टार्ट कर लेंगे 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 कर लेंग 1 divided by n factorial into 2 power n x power n हमने शोग ये करना है कि ये जो बाइनोबिल एक्सप्रेशन हमें गिवन है इसके एक्सपैंशन में इसकी मिडल टर्म जो होगी वो ये होगी ये हमने शोग करना है मतलब कि इन अदर वर्ड्स हम इसकी मिडल टर्म फाइंड करके देख लेते हैं अगर तो ये आती है तो हम कहेंगे कि हम प्रूफ कर चुके हैं चले हम इसको प्रूफ करने की कोशिश करते है तो सबसे बहरी बात तो ये है कि हम हमें जो एक्सप्रेशन गिवन है बाइनोबिल इवन होगी या ओड़ होगे तो के मिल्टिबल हमेशा एवन होते हैं तो ओड़ ह tum कितरी मनती है तोड़ नंबर आफ टरम्स इसगल टून प्लस फ़न यहनिके अज़ अज़ नंके ओड़ी है तो ऊड़ की हम में पता है कि सिंगल जो है वह होती है मिडल टर्म तो हम यहां से कह सकते हैं There is one middle term There is One middle term और वो middle term क्या होगी कितने नंबर पर होगी जाया कितने नंबर पर हम उसे कह सकते हैं कि वो term मुझूद होगी तो its number from the beginning वो क्या होगा is 2n प्लस 1 और का भी बता है ना 2n डिवाइड बै यानिके जो पावर है उसको 2 से डिवाइड करें प्लस 1 इतनी टर्म आपको बनती है ठीक है और यह कितनी किसके इकोल आती है 2, 2 से कैंसल हो जाएगा तो n प्लस 1 अथ टर्म विल बी दा मिडल टर्म आफ इस इन दी एक्सपेंशन आफ इस एक्सप्रेशन तो हम इतनी टर्म हम निकाल लेते हैं हमें स्पेसिफिक टर्म निकालने आती है हमने फाइंड करनी आती है तो हम कहेंगे कि हमने फाइंड जो करनी है वो है tn प्लस 1 tn प्लस 1 और tn प्लस 1 किसके इकोल होगी तो 2ncn into 1 की पावर 2n-n ठीक है क्योंकि एक्सपेशन में आप देखें तो a की जगा 1 है और x की जगा x है ठीक है तो into x power n आ जाएगा तो इसको मजीद हम simplify करते है 2ncn into 1 पावर 2n-n is n 1 की जो भी पावर हो वो 1 ही आएगा और साथ में x power n इसलिए मैं उसको 1 को यहां से निका रहा हूँ क्यों क्यों मल्टिपलिया होके वही हमारे वापस आ जाएगा ठीक है तो इसको हम मजीद solve करेंगे simplify करेंगे तो 2ncn को हम ऐसा करते हैं थोड़ा सा यहां के formula से इसको find करते हैं combination को वह आपको आता है पहले आप formula पढ़ चुके है combination के जब पढ़ चुके हैं आप ठीक है तो वह बनेगा 2n factorial divided by n factorial into 2n-n का factorial और साथ में x power n multiple हो रहा है ठीक है तो यहां से अब आगे हम इसको solve करेंगे क्या आएगा 2n factorial divided by n factorial into 2n-n क्या होता है n factorial x power n आ जाएगा नीचे तो फिर वह square बन गया लेकिन अभी मैं इसको square की form में नहीं लिखूंगा मैं इसको open करूंगा open करने की कोशिश करते हैं इसको ठीक है 2n factorial को 2n factorial का अगर open करें तो 2n into 2n-1 into 2n-2 into 2n-3 into so on या फिर 2n-4 so on up to 5 into 4 into 3 into 2 into 1 और साथ में divided by n factorial into n factorial पहले से मुझूद है ठीक है और यह x power n भी यहां पर मैं लिख देता हूं x power n अच्छा इसको मैंने सरफ 2n factorial को यहां पर क्या किया open कर दिया अच्छा अब हम क्या कर सकते हैं इसके साथ अब हम यह कर सकते हैं के odd और even को अलाइदा कर लेते हैं ठीक है 2n into 2n-2 यह even है 2n-4 यह भी even है so on up to 4 into 2 ठीक है यह even numbers मैंने अलाइदा कर दिये odd numbers मैं अलाइदा कर देता हूं वह बने का 2n-1 into 2n-3 and so on up to 5 into 3 into 1 साथ में क्या है x power n whole divided by n factorial into n factorial इससे हमें क्या फाइदा होगा even and odd को लाइदा करने से हमें क्या फाइदा होगा even numbers अगर मैं इसमें से देखें 2 चाहूं तो इस टर्म में से 2 कमल ले लूँ इसमें से कमल ले लूँ ठीक है चलें हम कमल लेकर देखते हैं मैं कहता हूं जी के यह 2 1 और यह मजूद है इसमें से मैं 2 कमल लेता हूं और यह बंजेगा n-1 इसमें से भी 2 मैं कमल लेता हूं तो यह बंजेगा n-2 इसी तरह से सब मेंसे मैं two two common लेता रहूँंगा two into two मोल बन जाए ठीक है और इस मेंसे मैं two common लोऋगा तो ये two into one आयाजेगा यानि कि इस मेंसे मैं ब आप two common ले सकता हूँ अच्छा बाकी तो ये तो मैं सी तरह लिखता हूँगा two and minus one into two and minus three so on up to 5 3 into 1 और x power n साथ multiply हो रहा है और whole divided by n factorial into n factorial अच्छा अब कहने का मतलब ये था कि इसमें इन सब मेसे जब मैं 2 common लोगा तो ये total number of twos कितने बनेंगे जितनी terms है तो terms तो n है ठीक है तो n 2 power n मैं कह सकता हूँ कि 2 power n जो है इन सब को अगर multiply करूँ twos को तो ये 2 power n बनते है लेकिन सिर्फ even numbers है even numbers की वज़ा से मैं two से divide भी करूँगा क्योंकि अगर odd भी इसमें मुझूद होते है तो 2 n टोटल बन जाते है लेकिन half होते हैं even यानि कि suppose मैं कहता हूँ जी के एक से लेकर दस तक आप counting करें one two three four five six seven eight nine ten अब इसके इसमें से कितने numbers जो है वो even है total कितने है total is equal to ten है और even numbers कितने है is equal to ten by two is equal to five यानि का आप count करके देख ले one two three four five उसका half बन रहा है तो इसी तरह से मैंने यहां पर कहा कि even numbers में से two's common हैं इसमें सिरफ तो two and total बनते है और divided by two ठीक है और साथ में two and multiply पहले से हो रहा है ठीक है तो इसको मैं रब कर देता हूँ यह सरफ समझाने के लिए था अच्छा तो अब इसके साथ क्या है n-1 into n-2 into so on two into one यह बन गया और साथ वही जो और numbers दूसी तरह से आजएंगे two n-1 into two n-3 into so on five into three into one और x power n पहले से मुझूद divided by n factorial into n factorial अच्छा अब यहां से हम यह कर सकते हैं कि यह two two से cancel out हो जाएगा तो यह क्या बन जाएगा हमारे पास n into two power n या फिर हम इसे कह सकते हैं कि two power n into n n into n-1 into n-2 so on up to two into one युसी तरह से में उतार लूंगा two n-1 into two n-3 so on five into three into one और x power n whole divided by n factorial into n factorial अच्छा अच्छा अब इसमें से हम ऐसे करते हैं यहां से आप देखें मैं under and कर देता हूँ यहां से आप देखें हैं तो यह क्या बन रहा है n into n-1 into n-2 into so on ठीक है one तक जा रहा है मतलब यह n factorial बन रहा है ठीक है इसी के इकल होता है n factorial किसके इकल होगा n into n-1 into n-2 up to one ठीक है तो इसको हम n factorial लिख लेते हैं यह बन जाएगा 2 power n into n factorial into बाकी यह टरम उसी तरह से आजाएगी 2n-1 2n-3 up to 531 और साथ में x power n divided by n factorial into n factorial अभी एक n factorial जो है इन में से इसके साथ cancel out हो जाएगा और बाकी का बज़ेंगे 2 power n into 2n-1 into 2n-3 up to 5 into 3 into 1 और साथ में x power n divided by n factorial तो क्या यह वो चीज़ आ चुकी है जो हम प्रूफ करना चाह रहे है बिल्कुल आप देखें उपर जो हमने प्रूफ करना था कि middle term हमने प्रूफ करनी थी इसके इकला है तू को 1 से multiply करो या 1 को 2 से multiply करो तो same यह ना मतलब कि मैं इसका order change कर सकता हूँ तो order हम इसको change करके देखते हैं यह बनेगा one into three into five into up to two and minus three into two and minus one ठीक है और साथ में multiply हो रहा है two power n यह मैंने end पे ले आया और साथ में x power n और divided by n factorial क्या यह वही चीज नहीं है जो हमने प्रूफ करनी थी तो यह denn प्लस one हमने find किया और टी अन प्लस one क्या चीज़ है वो middle term है लूफ करनेmist तो यह वह हमने show करना था है मिल्डल तर्म है इसके equal है तो हमने middle term find की ठीक है और वो इसके equal आई हमने देखा कि क्या हमने जो प्रूव करना था उसके equal आचुकी है तो बिल्कुल आचुकी है यहां से हम कहा देंगे कि approved ठीक है तो यह था question number 12 अब हम next question पर चलते है question number 13 question number 13 में है show that इसमें भी हमने show करना है कि nc1 प्लस nc3 प्लस सौन अप्टू ncn-1 equal होगा 2 पावर n-1 के यह हमने show करना है तो एक चीज़ हमें पता है हमने इस यानि के चैप्टर के शुरूब में भी पढ़ी थी या बाइनोमियल जब हमने start किया था बाइनोमियल थेयरम उसके शुरू में हमने पढ़ी थी कि 1 प्लस x पावर n जो है वो किसके equal होता है बाइनोमियल थेयरम अगर अप्लाए गरें अजयरर में संसे थेयर थेयरम थारम थेयर को सेफ्यऱyesalis थेयरा schree Wildlife थेयर में सेट्ड फ्लस थेयर थेयर थेयरें प्लस्यर थेयर में सी और यारप्लाश सेएंगर, प्लस n c n into x power n ठीक है ये इसके इकल होता है वैसे भी आप ये expression ले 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 हैं तो उसे बाइनोमिल थिरू प्लाए करें तो ये ही आता है आपके पास तो अगर हम इसमें x की जगा भी 1 पुट करें तो क्या बनेगा पुट x is equal to 1 1 plus 1 की power n तो ये बनता है ये हम पहले भी हम देख चुके है के special जो हमारे cases थे ठीक है या detections हमने जो पड़ी थी ठीक है तो क्या बनेगा इसमें अगर 1 n की जगा हम 1 यूज़ करें तो ये बनेगा n c 1 x जब 1 होगा तो 1 plus 1 यानि के ये 2 power n बनेगा 2 power n तो ये राइट सेट के बनेगी n c n plus n c 1 plus बलके इसको हम निकाल देते हैं n c 1 plus n c 1 plus n c 2 0 से स्टार्ट करते हैं n c 0 plus n c 1 plus n c 2 और ये कहां तक जाएगा n c n minus 1 plus n c n तक मतलब कि सिर्फ कॉफिशेंट्स आ जाजेंगे अगर हम x को 1 पुट करेंगे तो और उन सब कॉफिशेंट्स का सम किसके इकुल है 2 power n ठीक है यहां से हमें ये पता चलता है उसके इलावा अगर हम if we put x is equal to minus 1 पुट करें तो 1 minus 1 की power n ये तो 0 हो जाएगा ठीक है तो is equal to n c 0 plus n c 1 into x जो है minus 1 है ठीक है तो plus n c 2 की साथ हाजएगा minus 1 की power 2 ठीक है plus n c 3 इसके साथ x जो है यानि की minus 1 की power 3 plus 1 और ये भी उसी तरह से चलता रहेगा और n c n minus 1 minus 1 की power n minus 1 और last time इसकी बनेगी plus n c n और साथ में minus 1 power n ये हमने पुट किया है x को is equal to minus 1 के और हमें पता है कि अगर हम कहें कि अगर n जो है वो even है if n is even तो n minus 1 odd होगा n plus 1 भी odd होगा तो हमारे बस हमने ये देखा था deductions में के coefficients जो even terms के coefficients equal होंगे odd number of coefficients के ठीक है मतलब के मैं ये कहने चारा हो कि n c 0 plus n c 2 plus n c 4 so on up to n c n is equal to n c 1 plus n c 3 plus n c 5 so on up to n c n minus 1 के यानके ये even वाले coefficients आगे है even terms के coefficients और ये odd terms के coefficients ये आगे है ठीक है तो ये दोनों आपस में क्या होंगे equal होंगे ये तो हमने पहले भी पढ़ा है ठीक है डिडेक्शन्स में डिडेक्शन्स फ्राम बाइनॉमिल एक्सप्रेशन अचा अगर हम इसको rearrange करें rearrange कैसे जो हमने equation देखी थी ये वाली equation इसको मैं अंडरलाइन कर देता हूँ red color से ये वाली equation equation number हम इसे one कह देते हैं ठीक है equation number one कह देते हैं तो इस equation को हम अगर इस तरह से करके लिखें के 2 power left side है 2 power n 2 power n is equal to nc0 plus nc2 plus nc4 plus so on up to ncn ठीक है और इसमें हम add कर दें nc1 plus nc3 plus nc5 so on up to ncn-1 वही चीज नहीं बनती अगर इसको जो है 0 यानिका odd मैंने लाइदर कर दी है even अ मैंने लाइदर कर दी है लेकिन मैंने सब को एक दूसरे का sum लिखा है वही चीज़ है ठीक है is equal to power n न है यहां से हम क्या करेंगे हम देख चुके हैं के even number of coefficients का sum odd coefficients के sum के equal है तो हम इसको use कर सकते हैं यहां पर बादलब के इसकी जगा हम यह use कर सकते हैं तो हम use कर लेते हैं हम कहेंगे nc1 plus nc3 plus nc5 plus on ncn बलके ncn-1 इसका sum plus nc1 plus nc3 plus nc5 plus on ncn-1 ठीक है is equal to 2 power n मैंने सिर्फ क्या किया इसके equal है तो इसके जगा हम यह use कर सकते हैं तो मैंने वही use किया ठीक है तो हमारे पस यह बन गया यह statement हमारे सामने आगी है तो अब हम ऐसा करते हैं कि इसको लिख सकते हैं हम कि यह दो दोफ़ा आ रही है तो a plus a क्या होता है 2a होता है जिस तरह अगर यह a है यह भी a है दोनों सेम है ना तो दोनों का a कह सकते हैं तो यह 2a यह निकि 2 के multiples हम इसको बना सकते हैं मैं इसको कह सकता हूं कि 2 power n is equal to 2 into nc1 into n plus nc3 plus nc5 so on up to ncn-1 यह बनता है ठीक है अगला स्टेप हम क्या कर सकते है दोनों साइड्स पर अगर हम 2 से डिवाइड कर दें यह 2 इधर जाकर हम डिवाइड कर दें तो यह क्या बनेगा 2n divided by 2 ठीक है तो 2n divided by 2 आपको बता है 2 आगर आप उपर लेके जाएं तो 2 power n minus 1 बन जाएगा तो मैं डिरेक्ट उसी तरह से लिखते हो तो के 2 power n minus 1 is equal to nc1 plus nc3 plus nc5 plus so on ncn minus 1 इसके इको लाएगा तो यह हमने प्रूफ करना था अपने इस question में question number 13 में तो इसमें हमने बहुत सी properties यूज की है कुछ हमने deductions यूज की है ठीक है और कुछ operations हमने यूज की है तो इस तरह से हमने यूज की है तो question number 14 भी कुछ इस तरह से है question number 14 में हमने उसमें भी एक statement को प्रूफ करना है तो वो आप खुद से try करें तो इन्शाला वो आप से हाल हो जाएगी ठीक है problem तो अब यहाँ पर हमारे lecture का time खतम होता है और हमारी यहाँ पर exercise भी खतम होती है तो यहाँ पर मैं इसको lecture को end करता हूँ और next lecture से इन्शाला हम next exercise 8.3 के बारे में और नया कोई topic पढ़ेंगे